House Rent Allowance यानी कि मकान किराया भत्ता, इसके बारे में हम आपको इस स्लाइड में बताएंगे। आइए देखते हैं कि एज पर सेवन सीपीसी एचआरए के लिए सिटीज़ का क्लासिफिकेशन किस तरह से है। एचआरए के लिए सिटीज़ को तीन कैटेगरी में बांटा गया है, क्लासिफाइड किया गया है, एक्स सिटी, वाई सिटी और जेड सिटी। देखिए यहाँ पर Government of INdia का एक लेटर है जिसका एनेक्सर यहाँ पर लगा है कि कौन-कौन सी सिटीज़ एक्स सिटी हैं, कौन सी वाई है, और जो एक्स और वाई में नहीं है वो सभी जेड सिटी में आती है। देखिए यहाँ पे हैदराबाद, दिल्ली, अहमदाबाद, बेंगलोर, ग्रेटर मुंबई, Pune, चेन्नई एंड कैलकाटा, ये जो सिटीज़ हैं ये एक्स सिटीज़ में आती हैं। इसके अलावा यहाँ पे देखिए बहुत सारी वाई सिटीज़ दिख रही हैं, जैसे कि गुवाहाटी है, पटना है, देखिए श्रीनगर, जम्मू, ये सब जो है यहाँ पर, कोची है, ग्वालियर, इंदौर, जबलपुर। इसके अलावा देखिए इस तरफ दिया है, इनके स्टेट वाइज बताया जा रहा है कि किस तरह से कौन-कौन सी सिटीज़ को वाई सिटी में रखा गया है। कटक है, भुवनेश्वर है, अमृतसर, जलंधर, लुधियाना, पंजाब में इन सिटीज़ हैं जिनको वाई सिटी में रखा गया है। इसी तरह उत्तराखंड की देहरादून और वेस्ट बंगाल में आसनसोल, सिलीगुड़ी और दुर्गापुर। इन सभी सिटीज़ को जो एनेक्सर में दिखाई गई हैं, एक्स और वाई सिटीज़ हैं। इसके अलावा जितनी भी सिटीज़ बाकी हैं वो सभी जेड क्लास सिटी में आती हैं। एचआरए की एलिजिबिलिटी क्या-क्या है, आइए इसके बारे में जानते हैं। HRA will be applicable to all ranks with effect from 1/7/2017, यानी कि 1/7/2017 से सभी को एचआरए दिया जाने लगा है। इसके पहले सीआईएलक्यू मिलता था, लेकिन सेवन सीपीसी के बाद 1/7/2017 से सभी आर्म्ड फोर्स पर्सनल एचआरए के लिए भी इंटाइटल हो चुके हैं। देखिए Government of INdia Ministry of Ministry of Defence का जो लेटर है डेटेड 11 अक्टूबर 2017, इस, इस लेटर के हिसाब से जो एचआरए दिया गया है आर्म्ड फोर्स पर्सनल को वो रहेगा 24%, 16% और 8% फॉर एक्स वाई जेड क्लास के लिए, यानी कि एक्स क्लास के लिए 24%, वाई क्लास के लिए 16% और जेड क्लास के लिए 8% एचआरए दिया जाएगा। ये रेट जो एचआरए के हैं वो 27%, 18% और 9% हो जाएंगे एक्स, वाई और जेड क्लास सिटी के लिए जब डीएनएस अलाउंस 25% क्रॉस कर जाता है। यानी कि आज की डेट में अगर आपका जो एचआरए है वो आपको जो मिल रहा है वो 27% एक्स क्लास सिटी के लिए, वाई क्लास सिटी के लिए 18% और जेड क्लास सिटी के लिए 9% के हिसाब से दिया जा रहा है। इसके बाद अगर डीए जब 50% क्रॉस होता है, हो जाएगा, जब डीए 50% क्रॉस हो जाएगा उसके बाद जो डीए का इसका रेट रहेगा एचआरए का वो रहेगा 30%, 20% एंड 10%। यानी कि जिस जब भी डीए बढ़ेगा 50% के ऊपर जाएगा आपके एचआरए के रेट भी रिवाइज्ड हो जाएंगे।
एचआरए जो PBORS को दिया जाता है वो वहीं तभी मिलेगा जब उनके पास जहां पर वो पोस्टेड है उस स्टेशन पर कोई गवर्नमेंट मेरिट अकोमोडेशन खाली नहीं होगा। अगर गवर्नमेंट मेरिट अकोमोडेशन है तो उनको वहां रहना होगा गवर्नमेंट मेरिट अकोमोडेशन में, तब उनको एचआरए नहीं मिलेगा। एचआरए जो दिया जाएगा वो एक्स क्लास सिटी के लिए 5400, वाई क्लास सिटी के लिए 3600 और जेड क्लास सिटी के लिए 1800 होगा। इससे कम एचआरए नहीं दिया जाता है। इसके अलावा अगर आप फील्ड पोस्टिंग पर हैं और आपकी फैमिली या आपके डिपेंडेंट किसी और शहर में है या गांव में रहते हैं, तो आप जहां आपकी फैमिली रहती है उस शहर का या गांव का जो भी क्लासिफाइड रेट होगा, वो चाहे एक्स हो चाहे वाई हो चाहे जेड हो, जो भी हो, आपको पूरा एचआरए मिलेगा। बशर्ते कि उस शहर में या जो भी आपकी चुनी हुई जगह है जहां पर आपने अपनी फैमिली को रखा है एसपीआर, वहां का गवर्नमेंट एकोमोडेशन, वहां कोई गवर्नमेंट एकोमोडेशन अवेलेबल नहीं होना चाहिए। इन केस अगर वहां पर गवर्नमेंट एकोमोडेशन है तो आपकी फैमिली को गवर्नमेंट एकोमोडेशन में ही रहना होगा और तब आपको एचआरए नहीं मिलेगा। देखो देखिए यहाँ पर एचआरए की एलिजिबिलिटी से रिलेटेड जो गवर्नमेंट ऑर्डर्स हैं वो उसके बारे में आपको बताया जाएगा। देखिए यहाँ पे एक टेबल बना है, इसमें आपके दो पार्ट में है, एक है फील्ड पोस्टिंग और दूसरा नॉन फील्ड पोस्टिंग। तो फील्ड पोस्टिंग से रिलेटेड क्या एचआरए के रूल्स हैं आपके लिए वो देखते हैं। Whether the JCO ORs has any dependent, यदि आपके डिपेंडेंट हैं और आप फील्ड पोस्टिंग में हैं तो क्या कंडीशन है। Full HRA applicable at the selected place of residence of the dependents, यानी कि आपके डिपेंडेंट्स जिस सिटी में रह रहे हैं वहां का पूरा आपको एचआरए दिया जाएगा। इसी तरह अगर आपके डिपेंडेंट नहीं हैं और आप फील्ड पोस्टिंग पे हैं तो आपको जेड सिटी का यानी कि 9% ऑफ बेसिक पे आपको मिलेगा एचआरए। इसी तरह नॉन फील्ड पोस्टिंग के बारे में देखते हैं, स्टेइंग इन बैरक और non staying in barrack. Staying in barrack में अगर आपके डिपेंडेंट हैं और आप बैरक में हैं तो reduce HRA applicable at the selected place of residence of the dependent. इसमें अगर आप बैरक में रह रहे हैं और आपकी family selected place of residence पर है, यानी कि वो किसी और शहर में है, तो जिस शहर में वो रह रही हैं उसके एचआरए में से 5% कम करके एचआरए दिया जाएगा। इसी तरह अगर आपकी फैमिली नहीं है और आप बैरक में रह रहे हैं तो जिस शहर में आप रह रहे हैं वहां का 5% एचआरए कम करके आपको दिया जाएगा।
नॉन स्टेइंग बैरक, अगर आपके पास गवर्नमेंट एकोमोडेशन नहीं है और आप बाहर रहते हैं कहीं, जो कि आपने स्टेशन कमांडर से एनएसी ले लिया है, उसके बाद अगर आपको बाहर रहने की परमिशन मिली है तो आपको पूरा एचआरए दिया जाएगा, क्योंकि उस प्लेस पर गवर्नमेंट एकोमोडेशन अवेलेबल नहीं है। और अगर आपके पास फैमिली नहीं है, डिपेंडेंट नहीं है, तो आपको पूरा का पूरा, तभी भी आपको पूरा एचआरए दिया जाएगा अगर गवर्नमेंट एकोमोडेशन नहीं है और आपके पास स्टेशन हेडक्वार्टर का परमिशन है, एनएसी है। यहाँ पर एक चीज़ और आपको बताना जरूरी है कि ये जो रिड्यूस रेट रहेंगे जब आप स्टेइंग इन बैरक होते हैं और जो आपका पाँच परसेंट रिड्यूस किया जाता है वो सिर्फ क्लास एक्स और वाई सिटी के लिए ही होगा। अगर वो जेड सिटी है तो आपको पूरा एचआरए मिलेगा। एचआरए के रेट्स जो one seven two thousand twenty one से लागू किए गए हैं वो इस तरह से हैं। क्लास एक्स सिटी के लिए 27 परसेंट ऑफ बेसिक पे आपको मिलेगा एचआरए का, वाई सिटी के लिए 18 परसेंट ऑफ बेसिक पे और जेड क्लास सिटी के लिए 9 परसेंट ऑफ बेसिक पे। ये नए रेट हैं जो वन सेवन ट्वेंटी वन से लागू किए गए हैं। इसी तरह अगर आप बैरक में रह रहे हैं और आपकी फैमिली अगर एसपीआर में है और 5 परसेंट अगर रिड्यूस हो रहा है तो जो रेट बनेगा वो रहेगा एक्स सिटी के लिए 22 परसेंट ऑफ बेसिक पे और वाई सिटी के लिए 13 परसेंट ऑफ बेसिक पे, यानी कि 5 परसेंट आपका रिड्यूस हो चुका है। और जेड क्लास सिटी है तो वहां पे कुछ भी चेंज नहीं होगा, आपको 9 परसेंट ऑफ बेसिक पे ही मिलेगा।